दरभंगा का ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय और वहां के हिंदी विभाग का प्रोफेसर अखिलेश कुमार कॉलेज में पढ़ने वाली छात्राओं को देर रात फोन करके उल्टी सीधी और गंदी बातें करता है। केवल गंदी बातें ही नहीं, बल्कि वो रात में अपने घर पर आने की जिद भी करता है और खुद की न्यूड तस्वीरें भेजता है और साथ ही गंदी हरकतों से लड़कियों को लगातार परेशान करता है। जब लड़की उसकी अश्लील प्रोफेसर की बात नहीं मानती है तो वो घटिया प्रोफेसर लड़कियों को परीक्षा में फेल कर देने की धमकी देता है। देर रात लड़कियों को फोन पर उनकी मां बहन की गाली देता है और साथ ही अपनी ऊंची पहुंच का धौंस जमाकर बड़े-बड़े राजनीतिक लोगों के साथ अपनी तस्वीर दिखाता है और खुद को प्रभावशाली बताकर लड़कियों को लगातार मानसिक और शारीरिक शोषण करता है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। ये ताजा मामला दरभंगा से आया है, जहां इस घटिया प्रोफेसर के खिलाफ कॉलेज की लड़कियों का गुस्सा फूटा और उन्होंने हिंदी विभाग के एचओडी को इस प्रोफेसर की काली करतूत की न केवल शिकायत की बल्कि सबूत के तौर पर कॉल रिकॉर्डिंग, वीडियो और व्हाट्सएप चैट्स दिखाया है। सबूत दिखाते हुए छात्राओं ने प्रोफेसर पर यह आरोप लगाया है कि रात में सर कॉल करके हम लड़कियों से गंदी गंदी बातें करते हैं और जब हम इसका विरोध करते हैं तो वो हमें माँ बहन की गाली देते हैं। वो अपनी न्यूड तस्वीर भेजकर लड़कियों को शारीरिक और मानसिक रूप से प्रताड़ित करते हैं। इस मामले में गंभीरता से एक्शन लेते हुए हिंदी विभाग के एचओडी राजेंद्र शाह ने भी मामले की पुष्टि करते हुए रिपोर्ट कॉलेज के कुलसचिव को भेज दी है। कॉलेज के कुलसचिव ने भी मामले की पुष्टि करते हुए इस रिपोर्ट को आगे भेजा है और मामले को गंभीरता से जांच करने के लिए आदेश जारी किया है। इस मामले में जैसे ही जांच रिपोर्ट आएगी, इसको लेकर उचित कार्रवाई की जाएगी। छात्राओं ने ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड के साथ जैसे ही शिकायत की, अखिलेश कुमार की कई तस्वीर बड़े-बड़े नेताओं के साथ वायरल हो रही है। <clears throat> बिहार के राज्यपाल और उप मुख्यमंत्री से लेकर बड़े-बड़े मंत्रियों के साथ अखिलेश कुमार की तस्वीर उनके ऊंची पहुंच की दास्तां बयां करती है। हिंदी विभाग में पढ़ने वाले छात्राओं ने बताया कि वो सभी प्रोफेसर अखिलेश कुमार से बुरी तरह से प्रताड़ित हो चुकी हैं और छात्राओं ने ये भी कहा कि अखिलेश सर की नीयत साफ नहीं है। वो हमें ना सिर्फ बुरी तरह से देखते हैं बल्कि रात में कॉल करके उल्टी सीधी बातें करते हैं और उन्हें घर आने की जिद करते हैं। जब लड़कियां ऐसा करने से मना कर देती है तो वो रिजल्ट में गड़बड़ी करने की धमकी देते हैं। कई बार तो प्रोफेसर ने अपने खुले बदन वाली तस्वीर भी भेजी। इसके अलावा व्हाट्सएप पर भी कई तरह के गंदे मैसेजेस किए हैं। लेकिन अब जब पानी सर से ऊपर चला गया तब इसकी शिकायत लड़कियों ने विश्वविद्यालय प्रशासन से की और लड़कियों ने ये मांग रखा है कि जब तक प्रोफेसर अखिलेश को कॉलेज से हटाया नहीं जाता या फिर उन्हें बर्खास्त नहीं किया जाता, तब तक लड़कियां खुद को सुरक्षित महसूस नहीं कर पाएंगी। हिंदी विभाग में पढ़ने वाले छात्र दीपक ने बताया कि प्रोफेसर अखिलेश हमेशा से ही अपनी मनमानी करते हैं, उनका चरित्र पहले से ही खराब है। यहाँ पढ़ने वाली लड़कियों पर उनकी गलत नजरें रहती हैं, उनके कई सबूत भी मौजूद हैं। इस मामले में हिंदी विभाग की विभागाध्यक्ष राजेंद्र शाह ने बताया कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब अखिलेश पर आरोप लगे। इसके पहले भी लड़कियों ने उनके खिलाफ आरोप दर्ज कराए हैं और छात्राएं बहुत डरी हुई है। इसको लेकर लिखित शिकायत कुलपति से भी कर दी गई है। पूरे मामले में अखिलेश कुमार का पक्ष लेने जब हम उनके दफ्तर पहुंचे तो वर्ग संचालन के समय भी अपनी कुर्सी पर नहीं मिले। उनकी कुर्सी खाली पड़ी थी, जबकि टेबल पर नेम प्लेट दिखाई दे रहा था। अखिलेश कुमार कहाँ मिलेंगे इसकी कोई भी जानकारी नहीं है। इस मामले को लेकर आगे जो भी अपडेट्स आएगा हम आपको बताएंगे। आगे की खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।